दिल्ली NCR में सोमवार को चली तेज आंधी और बारिश का असर अभी भी मौसम पर दिखाई है दे रहा है इसकी वज़ा से नियूंतम ताकमान में भाड़ी गिरावट दर्च की गई है और अधिकतम ताकमान भी सामाने से कम रिकॉर्ड हुआ है ऐसे में भीशन गर्मी से राहत जारी है IMD के अनुसार बुदवार की शाम को एक बार फिर से मौसम में बदलाव होगा मौसम विभा की मुताबिक दिल्ली में आंशिक बादल चाय रहेंगे और गरच चमक का अनुमान है वहीं 20-30 किलोमीटर की रफतार से तेज हवा चलने की भी संभावना है इसके अलावा हलकी बारिश भी हो सकती है 2-6 जून तक मौसम साफ रहेगा लेकिन दिन के समय तेज हवाएं चल सकती है गुरवार को अधिक्तम ताफ़ान 41 डिगरी और नियूनतम ताफ़ान 25 डिगरी के आसपास रहने का नुमान है हाला कि एक सप्तहा तक लू चलने के आसार नहीं है इस दोरान गर्मी का सितम बढ़ेगा मैं दिनली में कल यानी मंगलवार को नियूनतम ताफ़ान समाने से 7 डिगरी कम 20.4 डिगरी सेल्सियस और अधिक्तम ताफ़ान भी समाने से 1 डिगरी कम 49.4 डिगरी सेल्सियस रिकॉर्ड हुआ हवा में नमी कस्तर 34 से 71 परतिशत तक दर्ज हुआ वहीं दिल्ली में आज यानि बुद्वार को अधिक्तम ताफ़पान 40 और नियूंतम ताफ़पान 24 डिग्री सेल्सियस रहने की संभावना है और आस्मान में बादल चाय रहेंगे और गरत चमक के साथ बिजली भी चमक सकती है हलकी बारिश भी हो सकती है नौइडा की बात की जाये तो नौइडा में अधिक्तम ताफ़पान 46.6 डिग्री सेल्सियस और नियूंतम ताफ़पान 37.2 डिग्री सेल्सियस रहने का नुमान है मौसम साफ रहेगा मही गुरू गराम में अधिक्तम ताक्मान वयालिस और यूंतम ताक्मान 26 जिक्री सेल्सियस रहनी की संभावना है यहां भी मौसम साफी बना रहेगा मही बुद्वार की सुभा दिल्ली में AQI बहुत खराब शेड़ी में 315 दर्ज हुआ है नॉयडा में AQI 375 जबकि गरू गराम में 305 रिकॉर्ड किया गया है केंदरी परदूशन, नियंतर और बोड के आखड़ों के मताबिक इस साल मही में दिल्ली की बायू बुद्वाता सुच का पिछल तीन साल में सबसे ज़ादा खराब रही है बीर्ट पूर्ट, माकेटम्स तीव